इस वक्त की बड़ी खबर बता रहा हूँ आपको मैं सीता मडी जिला के बोखरा थाना छेतर के गोड़ोल गाउं से आ रही है जी नमस्कार मैं साहिद रजा और आप देख रहे हैं टाइम 24 बियार अपने दर्शकों को जानकारी के लिए बता दूँ के सीता मडी जिला के बोखरा परखंड के अंदर पती पतनी का बिवाद हुआ जिसके अंदर पतनी की मौत हो गई है और वहीं पती की हालत नाजुक बताई जा रही है मौके पर जो बोखरा थाना की पुलिस है वो पहुँची है और एक-एक बिंदू पे जाच कर रही है ये बड़ी खबर सीता मडी जिला के बोखरा परखंड से बता रहा हूँ मैं बोखरा परखंड के गोड़ाउल वाड छे के अंदर मनेजर राय और उसकी पतनी बवीता देवी के अंदर बिवाद हुआ और उसके बाद दोनों का बिवाद इतना ज्यादा बढ़ गया के पतनी की मौत हो गई है तो ये बड़ी खबर सीता मडी जिला के बोखरा थाना छेतर से बता रहा हूँ मैं मिली जानकारी के मताबिक बोखरा थाना मौके पर पहुँच करकर जो देत बोडी है उसे पोस्ट माटम के लिए सीता मडी सदर अस्पताल भेद दिया है वहीं पती की हालत नाजु को बताई जा रही है उसे मुझफ़र पुर जिला के SKMCH सिरी कृष्णा मेडिकल के अंदर भेजा गया है तो इस वक्त की बड़ी खबर सीता मडी से आ रही है सीता मडी जिला के बोखडा ठाना छेतर के अंदर गुड़ावल वाड छे में पती पतनी का बिवाद हुआ और उस बिवाद में पतनी की दर्दनाक मौत हो गई है बताया जा रहा है कि जो पतनी है उसका पेट पूरी तरह से फट गया है और आत बाहर आ गया है और मौके पर वहाँ जो बोखडा ठाना की पुलीस है वो पहुची हुई है और एक एक बिंदू पे जाच कर रही है तो ये बड़ी खबर सीता मडी जिला के बोखडा ठाना छेतर से मैं बता रहा हूँ मैं लगातार जो है वहाँ लोगों की भीरी खटा हो रही है और बोखडा ठाना की जो पुलीस है वो मोके पर पहुची हुई है पत्नी और पती के अंदर बिवाद हुआ था और वो बिवाद इतना जादा बढ़ गया के वो खूनी खेल बन गया तो सीधी तस्वीर आपको मैं दिखा रहा हूँ ये बोखडा के गोड़ाउल गाउं से आप तस्वीर देखिए और तस्वीर से अंदाजा लगा लीजिए कि यहां जो पुलीस और जो गिरामीन है वो कितनी बड़ी तैदाद में यहां मोके पर मौजूद है तो यह बड़ी खबर सीता मड़ी जिला के बोखडा ठाना छेतर के गोड़ाउल से मैं दिखा रहा हू तो यह सीधी तस्वीर आप देखिए तो लगातार जो है वो बोखडा ठाना की पुलिस यहां मोके पर मौजूद है कई समाजिक कारे करता यहां पर मौके पर अस्थानिये जो जिला परिसेद है सिराजुलक मौम्मद वो भी पहुंचे हुए है वो भी मोके का जाजा लेने के लिए पहुंचे हैं मिली जानकारी के मुताबिक पती पतनी के बीच में बिवाद हुआ था और वो बिवाद इतना बढ़ गया के खूनी खेल हो गया वहीं पती की भी हालत नाजु को बताई जा रही है उसे आनन फानन में SKMCH मुझफर पूर में भेजा गया है जो बोख इस पर आके क्या मोर आता है क्यों बिवाद हुआ था किसलिए बिवाद हुआ था पूरी जानकारी हम आपको देंगे लेकिन अभी जो मुझे जानकारी मिल लई है कि पती पतनी का बिवाद हुआ था जो पती मनेजर राय जिसका नाम है मनेजर राय और उसकी पतनी में तो यह तस्वीर आप देख लिजिए इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि बड़ी ताइदाद में जो अस्थानिय गिरामीन है या बोखड़ा थाना की पुलिस है वो मौके पर पहुंची हुई और बोखड़ा थाना की पुलिस एक-एक बिंदू पर जाच कर रही है क्या नाम है बेटी का अपके? काहन चान कुमारी कैसाल पहले साधी किये थे? काहा गर है आपका? अमरले दावर घर होता है तब पहले से पता था जागरा बड़ा होता उसके बादेले? काहा बेटी बालो मौरल है बापड़े बेटी माड़ी है तब बापड़े बेटी माड़ी है काहा बेटी माड़ी है अभी कहा है अभी कहा है जो मड़ी हुँ मेड़ी कहा है बेटी कहा है आपके बेटी में लाला चाहट लागा लिए नहीं आगो लड़का जो मारा है हुँ नहीं हम को मालूम नहीं है आप उसको नहीं देखे हैं भाग गया नहीं उसका हाथ आई तर सार सारो सब काता है नहीं है आप किस्टा बाइए आपको बाइए कर भाग आपको लुड़ कर दो घड़का ही जड़का है बाएए